जय हिंद, सभी को मेरा नमस्कार। अभी हाल ही में upsssc यानी कि Uttar Pradesh subordinate services selection commission की तरफ से लेखपाल भर्ती के लिए आवेदन निकले हैं, जिसके लिए अंतिम तारीख 28 जनवरी डिसाइड की गई है। तो चलिए देख लेते हैं कितने पद हैं और किस प्रकार हम इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कुल पद कितने हैं। तो कुल पद है आठ हज़ार पिचासी। आठ हज़ार पिचासी पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। आवेदन की प्रक्रिया किस प्रकार है? तो आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन है, विभाग की वेबसाइट पर जाकर ही आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। चलिए वेबसाइट देख लेते हैं। वेबसाइट है इनकी U P S S C dot gov dot in. आप इस वेबसाइट पर जाकर पूरी डिटेल भी देख सकते हैं, साथ ही आवेदन भी कर सकते हैं। आयु सीमा यानी कि एज लिमिट की यदि हम बात करें तो 18 से 40 वर्ष तक के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आयु के निर्धारण के लिए 1 जुलाई 2021 की समय सीमा रखी गई है, यानी कि 1 जुलाई 2021 को 18 वर्ष से कम या 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। आवेदन करने के लिए जो फीस निर्धारित की गई है वो अधिकतम पच्चीस रुपये है। सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि सिलेक्शन की प्रक्रिया के लिए लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा 100 अंकों की होगी। लिखित परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान किया गया है। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, जिसमें एक बटे चार अंक नेगेटिव मार्किंग के लिए रखे गए हैं। तो ये तो कुछ शॉर्ट में मैंने आपको बता दिया। अब चलिए पूरा डिटेल में देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या एक, परीक्षा 2022, राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा, ऑनलाइन आवेदन और शुल्क जमा करना प्रारंभ होने की तिथि है सात जनवरी 2022। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि है 28 जनवरी 2022 और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि है 4 फरवरी 2022। इसमें उपरोक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन व फीस जमा करने की अंतिम तिथि 28 जनवरी 2022 तक है। इस तिथि के बाद कोई आवेदन या फीस स्वीकार नहीं होगी। आवेदक अपने आवेदन का प्रिंट आउट तब तक नहीं निकाल सकेगा जब तक कि उसकी फीस का समायोजन बैंक द्वारा नहीं कर दिया जाता। अतः अभ्यर्थी द्वारा बैंक से शुल्क का समायोजन 28 जनवरी 2022 तक अथवा उसके पश्चात विलंबतम सात दिवस के अंदर अर्थात 4 फरवरी 2022 तक अनिवार्य रूप से करा लिया जाए। इस अवधि में अभ्यर्थी अपने आवेदन में अनुमेय विवरण को संशोधित भी कर सकता है। राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्टलिस्टिंग उनके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 पीईटी 2021 के स्कोर के आधार पर की जाएगी। अतः इस परीक्षा में प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 में सम्मिलित हुए हैं एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड जारी किया गया है। परंतु यह है कि जब तक आयोग स्तर से जांच के अधीन व औपबंधिक श्रेणियों के अभ्यर्थियों के प्रकरणों में अंतिम निर्णय नहीं लिया जाता, तब तक इन श्रेणियों के अभ्यर्थियों को भी आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न मुख्य परीक्षाओं में आवेदन की औपबंधिक रूप से अनुमति इस प्रतिबंध के साथ प्रदान की जाती है कि ऐसे अभ्यर्थियों की मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्ट लिस्टिंग व चयन संबंधी अग्रेतर कार्रवाई आयोग द्वारा की जा रही है, जाँच के परिणाम और निर्णय के अधीन होगी। ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना है कि इस विज्ञापन के अंतर्गत आवेदन करने हेतु ऑनलाइन आवेदन पद्धति लागू है। आवेदन की प्रक्रिया अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि विज्ञापन को सावधानी से पढ़ें और तभी आवेदन करें। आवेदन प्रक्रिया संबंधी जो भी महत्वपूर्ण दिशा निर्देश हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहला, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ अभ्यर्थी का प्रमाणीकरण या लॉगिन। अभ्यर्थी को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के प्रमाणीकरण हेतु दो विकल्प उपलब्ध कराए गए हैं। व्यक्तिगत विवरण के साथ प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, लिंग, उत्तर प्रदेश का मूल निवास व श्रेणी संबंधित विवरण भरकर आवेदन हेतु लॉगिन कर सकता है। दूसरा है ओटीपी के माध्यम से अभ्यर्थी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के रजिस्ट्रेशन नंबर व रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ईमेल पर प्रेषित किए गए ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर सकता है। आवेदन इस भाग में लॉगिन करने के बाद अभ्यर्थी को पीईटी 2021 में दर्ज की गई अपनी व्यक्तिगत सूचनाएँ सभी उस पर प्रदर्शित होने लगेंगी। इस भाग में अभ्यर्थी को विज्ञापन में प्रकाशित अनिवार्य अर्हता से संबंधित विवरण भरना होगा। शैक्षिक योग्यता धारण करने के संबंध में यस और नो का विकल्प चयन करना होगा। उसके बाद बोर्ड, संस्था, विश्वविद्यालय, नाम, उत्तीर्ण करने का वर्ष, सर्टिफिकेट, रोल नंबर, अर्हता संबंधी प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि और प्राप्तांक संबंधी विवरण अंकित करने होंगे। अभ्यर्थी सावधानीपूर्वक विज्ञापन में प्रकाशित अनिवार्य अर्हता पढ़कर योग्यता धारित करने की स्थिति में ही आवेदन करें। वेब पेज पर नीचे की ओर एंटर वेरिफिकेशन कोड में दिखाए गए वेरिफिकेशन कोड को प्रविष्ट करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। फॉर्म सबमिट होते ही अभ्यर्थी का आवेदन पत्र प्रदर्शित होगा, जिसमें 11 अंकों का रजिस्ट्रेशन नंबर सहित अन्य विवरण होंगे। फोटो और हस्ताक्षर, इसमें 2021 में अपलोड की गई फ़ोटो तथा हस्ताक्षर स्वतः प्रदर्शित होंगे। जो पीईटी 2021 में आपने फ़ोटो और हस्ताक्षर किए होंगे वो ऑटोमेटिक प्रदर्शित होंगे। अभ्यर्थी फ़ोटो तथा हस्ताक्षर देखने के बाद कंटिन्यू बटन को क्लिक करते ही अगले पेज पर जाएँगे। अन्य विवरण में इस भाग में अभ्यर्थी को अधिमानी अर्हता यदि कोई है उसके पास तो यस और नो का विकल्प चुनना होगा। इसके बाद डिक्लेरेशन देना होगा। डिक्लेर फीस शुल्क जमा करना तथा आवेदन पत्र को अंतिम रूप से सबमिट करना। अभ्यर्थी निर्धारित फीस शुल्क का भुगतान credit card, debit card, internet banking या एसबीआई के ई चालान के माध्यम से वेबसाइट पर दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए तत्काल कर सकता है। फीस शुल्क का भुगतान होते ही पेमेंट एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट होगी, जिसमें पेमेंट का विवरण अंकित होगा। इस पर नीचे की ओर बाईं तरफ प्रिंट तथा दाईं तरफ proceed to download and print the application form button प्रदर्शित होगा। अभ्यर्थी proceed to download and print the application form को क्लिक कर अपना फॉर्म अंतिम रूप से सबमिट कर उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं।
ई चालान के माध्यम से शुल्क जमा करने के लिए अभ्यर्थी को एसबीआई का ई चालान कर एसबीआई की किसी भी शाखा में जाकर फीस शुल्क का भुगतान करना होगा। भुगतान करने के बाद एप्लीकेशन सेगमेंट के अंदर update your transaction ID by double verification mode के माध्यम से आवश्यक विवरण भरने के बाद तुरंत फॉर्म का अगला भाग पूर्ण कर सकता है। यदि किसी कारण से अभ्यर्थी निर्धारित फीस शुल्क का भुगतान नहीं कर पा रहा है तो वह फीस शुल्क जमा करने की अवधि में मुख्य पृष्ठ पर एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए फ़ी डिपोजिशन पर क्लिक कर credit card, debit card, internet banking या एसबीआई के ई चालान के माध्यम से वेबसाइट पर दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए शुल्क जमा कर सकते हैं। उपर्युक्त के अतिरिक्त एप्लीकेंट सेगमेंट के अंदर दिए गए एप्लीकेंट डैशबोर्ड पर जाकर पीईटी रजिस्ट्रेशन के माध्यम से भी लॉगिन कर फीस जमा की जा सकती है। पाएंगे। आवेदन फीस शुल्क अनारक्षित के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और विकलांगजन हेतु सभी के लिए पच्चीस रुपये निर्धारित की गई है। स्वतंत्रता संग्राम श्रेणी के आश्रित भूतपूर्व सैनिक महिला अभ्यर्थियों द्वारा क्रमांक एक से चार तक उल्लिखित उसकी मूल श्रेणी के अनुसार फीस देय होगा। यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि निर्धारित शुल्क का भुगतान credit card, debit card, internet banking या एसबीआई के ई चालान के माध्यम से ही किया जा सकता है। भुगतान केवल मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थी द्वारा ही अलग से किया जाना होगा। अंतिम रूप से सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एप्लीकेंट्स डैशबोर्ड पर जाकर पीईटी रजिस्ट्रेशन के माध्यम से लॉगिन कर अवश्य प्राप्त कर लें। अभ्यर्थियों को अभिलेखों की संवीक्षा परीक्षण के समय इस फॉर्म की एक प्रति प्रस्तुत करनी होगी, इसलिए प्रिंट आउट ज़रूर ले लें। आवेदन पत्र में संशोधन। अभ्यर्थी आवेदन फीस शुल्क जमा करने के बाद ही अपने आवेदन पत्र में संशोधन कर सकता है। इसके लिए मुख्य पृष्ठ पर एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एप्लीकेंट्स डैशबोर्ड पर जाकर पीईटी रजिस्ट्रेशन के माध्यम से लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद विज्ञापन के सामने प्रदर्शित मॉडिफाई एप्लीकेशन का बटन क्लिक कर वेरिफिकेशन कोड दर्ज करें। इसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को सबमिट कर अभ्यर्थी को भरा हुआ फॉर्म प्रदर्शित होगा और वहां वो संशोधित कर सकता है। उक्त के अतिरिक्त अभ्यर्थी को आवेदन में किसी अन्य विवरण को संशोधित करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। नाम में वर्तनी की गलती, पिता के नाम में पत्राचार का पता, अन्य व्यक्तिगत विवरण जैसे ईडब्ल्यूएस, क्षैतिज आरक्षण की श्रेणी आदि, जाति की श्रेणी, लिंग, आवेदन में अनिवार्य अधिमानी अर्हता संबंधी दर्ज किया गया विवरण। पदों का विवरण इस प्रकार है। विभाग का नाम है राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ। पद नाम है लेखपाल। वेतन बैंड है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ग्रेड वेतन है दो हज़ार। आयु जैसा कि पहले ही बताया एक जुलाई 2021 को न्यूनतम अठारह और अधिकतम चालीस वर्ष। अनारक्षित के लिए तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर पद हैं। अनुसूचित जाति के लिए एक हज़ार छः सौ नब्बे, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ बावन, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो हज़ार एक सौ चौहत्तर, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के लिए सात सौ अंठानवे, कुल आठ हज़ार पचासी पद हैं। लेखपाल का संवर्ग मंडलवार होगा और मंडलवार सदस्य संख्या का आवंटन राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। क्षैतिज आरक्षण का यहाँ विवरण दिया गया है। इन सब की जो भी पीडीएफ है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी, तो आप वहाँ जाकर पूरा डिटेल ढंग से देख सकते हैं। महिला आरक्षण, सभी आरक्षण के बारे में आप इसमें पढ़ सकते हैं। रिक्तियों की संख्या घट बढ़ सकती है। अनिवार्य अर्हता क्या है, चलिए देख लेते हैं। विभाग का नाम है राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ, पद का नाम लेखपाल। अनिवार्य अर्हता एवं अधिमानी अर्हताएँ हैं कि अनिवार्य में अभ्यर्थी को माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा इसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। और अधिमानी में अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थी को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा जिसने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो। आयु सीमा 18 से 40 वर्ष होगी और उसकी गणना 1 जुलाई 2021 के अनुसार होगी और आरक्षण वाले अभ्यर्थियों को नियम अनुसार छूट होगी। परीक्षा की योजना एवं पाठ्यक्रम देख लेते हैं। रिक्त पदों पर लिखित परीक्षा के जो योजना है, तो लिखित परीक्षा एक पाली की होगी जिनमें प्रश्नों की कुल संख्या 100 तथा समय अवधि दो घंटा होगी। परीक्षा के प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय होंगे। प्रत्येक प्रश्न का एक अंक होगा। चार विषय हैं, सामान्य हिंदी, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम्य समाज एवं विकास। सभी विषय में 25-25 प्रश्न आएंगे, कुल 100 अंक होंगे और निर्धारित जो कुल अंक है वो भी 100 है। समय अवधि 120 मिनट। इस परीक्षा के लिए नेगेटिव मार्किंग यानी कि ऋणात्मक अंक दिए जाने हैं, जो प्रश्न के पूर्णांक का एक बटे चार अंक पच्चीस प्रतिशत होगा। पाठ्यक्रम में सामान्य हिंदी, गणित, सामान्य ज्ञान ये सब इसमें दिया हुआ है। ग्राम्य समाज एवं विकास आप पीडीएफ में देख सकते हैं।